ये वीडियो में हम लोग inside candle trading strategy के बारे में सीखेंगे, जिसको मैं पहले आपको बताऊंगा इनसाइड कैंडल का मतलब क्या होता है, फिर उस इनसाइड कैंडल को ट्रेड कैसे करना है, कहाँ पे एंट्री लेना है, कहाँ पे स्टॉप लॉस लगाना है और प्रॉफिट बुकिंग कहाँ पे करना है। फिर मैं आपको बताऊंगा कि टाइम फ्रेम कौन सा यूज़ करना है जिससे आप इंट्राडे भी ट्रेड कर सकते हो और स्विंग ट्रेड भी कर सकते हो। अगर इंट्राडे करना है तो कौन से टाइम फ्रेम में काम करना पड़ेगा, स्विंग ट्रेड करना है तो कौन से टाइम फ्रेम में काम करना पड़ेगा। तो सबसे पहले सीख लेते हैं कि इनसाइड कैंडल किसको बोलते हैं। तो इनसाइड कैंडल का एक सिंपल डेफिनेशन ये है कि आपको पहले एक बड़ा वाला कैंडल आइडेंटिफाई करना है मार्केट में, फिर ये बड़े वाले कैंडल के बाद आपको एक ऐसा कैंडल ढूंढना है जो इसके इनसाइड बना रहेगा। मतलब ये बड़े वाले कैंडल का मान लो कि ये हाई हो गया, ये लो हो गया, ये ओपन हो गया और ये क्लोज हो गया। तो ये हाई जो रहता है, ये हाई और लो का जो डिस्टेंस रहता है उसके बीच में अगर एक दूसरा छोटा कैंडल बनता है तो उसको हम लोग इनसाइड कैंडल बोलते हैं। तो इसका ये क्लासिक एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से क्लासिक इनसाइड पैटर्न हम लोग आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो ये जो हाई और लो का डिफरेंस रहता है, इसका इसके बाद जो इनसाइड कैंडल आता है वो 25% से अगर लेस रहेगा तो एकदम क्लासिक इनसाइड कैंडल बनता है। इसके बाद एक वेरिएशन वाला भी इनसाइड कैंडल आता है। तो जैसे जैसे ये अपना एजुकेशनल सीरीज आगे बढ़ता जाएगा मैं उसके बारे में भी आपको बता दूंगा। तो इन सिंपल आपको इस तरीके का एक कैंडल पैटर्न आइडेंटिफाई करना है। अभी नेक्स्ट बात आती है कि एंट्री आपको कहाँ पर लेनी है। तो एंट्री आपको कब लेनी है, तो ये जो इनसाइड कैंडल बना हुआ है उसके प्रीवियस कैंडल का जो लो रहेगा, ये लो के फ्यू टिक्स बिलो आपको एंट्री लेनी है। मतलब मान लो कि ये लो आपका दो सौ तीस रुपये का है तो आपका एंट्री कहाँ पर आ जाएगा, आपका एंट्री आ जाएगा दो सौ उनतीस रुपया नब्बे पैसे पर या अस्सी पैसे पर। ये हो गया आपका एंट्री का पॉइंट। फिर आपको स्टॉप लॉस कहाँ पे लगाना है, ये इनसाइड कैंडल का जो हाई है, इस इनसाइड कैंडल के हाई के ऊपर आपको स्टॉप लॉस लगाना है। ये स्टॉप लॉस लगाने के बाद आपको टारगेट कैसे आइडेंटिफाई करना है, टारगेट आइडेंटिफाई करने का सिंपल टेक्निक ये है कि ये प्रीवियस कैंडल का जो हाई से लेके लो तक का जो डिस्टेंस रहेगा इसका टू टाइम्स आपका टारगेट रहने वाला है। तो इस तरीके से आपको टारगेट आइडेंटिफाई करना है। तो ये हो गया अभी थ्योरी के बारे में। अभी जान लेते हैं प्रैक्टिकली इसको चार्ट के ऊपर कि इसको किस तरीके से इम्प्लीमेंट करना है। तो मैं आपको लेके जाता हूँ banknifty के ऊपर। Bank Nifty one of the most highly traded intraday instrument है। अभी मैं आपको टाइम फ्रेम के बारे में बताना चाहता हूँ। तो टाइम फ्रेम में अगर आप देखोगे तो आप इस ट्रेडिंग स्ट्रेटजी के थ्रू इंट्राडे ट्रेड भी कर सकते हो और इस ट्रेडिंग स्ट्रेटजी के थ्रू आपको स्विंग ट्रेड भी किया जा सकता है। अगर आपको स्विंग ट्रेड करना है तो आपको डेली का या फिर वीकली का टाइम फ्रेम यूज करना पड़ेगा। अगर आपको इंट्राडे ट्रेड करना है तो आप एक मिनट से लेके वन आवर तक कौन सा भी टाइम फ्रेम यूज कर सकते हो। चाहे आप पंद्रह मिनट का कीजिए, चाहे आप तीस मिनट का कीजिए, चाहे आप आवरली कीजिए, चाहे आप पाँच मिनट का कीजिए, कौन से भी टाइम फ्रेम में ये ट्रेडिंग स्ट्रेटजी काम करता है।
अभी आपको क्या करना है, जैसा मैंने आपको सिखाया, पहले आपको एक बड़ा वाला कैंडल आइडेंटिफाई करना है और फिर उस बड़े वाले कैंडल के बाद एक छोटा कैंडल आइडेंटिफाई करना है। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एक बड़ा वाला कैंडल बन चुका है और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एक छोटा कैंडल बन चुका है। तो ये हमारे लिए इनसाइड कैंडल बन चुका है। अभी इनसाइड कैंडल आइडेंटिफाई करने के बाद आपको क्या करना है, ये दोनों में से जो हाईएस्ट हाई रहेगा उसके ऊपर आपको बाय का ऑर्डर पंच करना है। अगर मान लो कि इस तरीके का कैंडल स्ट्रक्चर बन जाता कि जिसमें सेकंड कैंडल जो है वो सेकंड कैंडल का हाई प्रीवियस हाई से प्रीवियस कैंडल के हाई से नीचे रहता, तो हम लोग इस कैंडल के हाई के ऊपर बाय का ऑर्डर लगा देते। लेकिन अगर इस केस में आप देखोगे तो सेकंड कैंडल जो है वो सेकंड कैंडल का हाई प्रीवियस हाई से ज़्यादा है, तो इसके ऊपर हम लोगों का बाय का ऑर्डर रहेगा। और फिर हमारा स्टॉप लॉस कहाँ पर रहेगा, ये जो प्रीवियस मतलब इनसाइड कैंडल बना हुआ है, इनसाइड कैंडल का ये जो लो रहेगा ये हमारा यहाँ पर स्टॉप लॉस का ऑर्डर रहेगा। और टारगेट कितना रहेगा, टारगेट हमारा रहेगा ये जो हाइट यहाँ पर बना हुआ है इससे दुगना हमारा टारगेट रहेगा। तो इस तरीके से आप इसको ट्रेड कर सकते हो। अभी दूसरा एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एक बड़ा कैंडल बन चुका है और फिर उसके बाद आपको यहाँ पे एक इनसाइड कैंडल भी मिल चुका है। तो आपको क्या करना है, ये प्रीवियस कैंडल का जो लो है इसके नीचे सेल का ऑर्डर लगा देना है। आपका जो इनसाइड कैंडल बना हुआ है उस हाई के ऊपर आपको स्टॉप लॉस का ऑर्डर लगा देना है और ये जो प्रीवियस कैंडल है ये प्रीवियस कैंडल से दुगना आपको टारगेट लगा देना है। अभी इस तरीके से आपको ट्रेड करना है। तो ये होगा इनसाइड कैंडल को किस तरीके से ट्रेड किया जाता है। अभी दो इंपॉर्टेंट पॉइंट, इनसाइड कैंडल का सक्सेस रेट कैसे बढ़ा सकते हैं और इनसाइड कैंडल का रिस्क रिवॉर्ड रेशो कैसे बढ़ा सकते हैं। अगर आप ये मेरा फ्री वाला Telegram Channel देखते हो तो जहाँ पे मैं फ्री के इंट्राडे के सिग्नल्स दे देता हूँ। आप यहाँ पे देखोगे तो nifty का ऑप्शन मैंने एक सौ पैंतीस रुपये पर बाय करने के लिए बोला था, एक सौ पच्चीस रुपये का स्टॉप लॉस था और हम लोगों ने ऑलमोस्ट जो है वो दो सौ एक रुपये पर प्रॉफिट बुक कर लिया। मतलब यहाँ पर हम लोगों को वन एस टू सिक्स का रिस्क रिवॉर्ड रेशो मिला हुआ है। ये फ्री वाले Telegram Channel का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दिया हुआ है, जहाँ पे मैं फ्री के इंट्राडे के सिग्नल्स दे देता हूँ और उसका लिंक वीडियो के नीचे डाला हुआ है, जहाँ पे एक लाख बावन हज़ार से ज़्यादा लोग जुड़े हुए हैं। यही एकमात्र मेरा ऑफिशियल चैनल है। अभी ये जो है ये समझने के लिए आपको थोड़ा बेसिक प्राइस एक्शन को समझना पड़ेगा और ऑप्शन चेन को समझना पड़ेगा। प्राइस एक्शन से हमें पता चलेगा कि मार्केट में ट्रेंड कौन सा है। एक बार हम लोगों को ट्रेंड पता चल गया तो हम लोग क्या करेंगे, सक्सेस रेट बढ़ाने के लिए जो ट्रेंड के डायरेक्शन में इनसाइड कैंडल आएगा उसी में ही हम लोग ट्रेड ले लेंगे, अदरवाइज हम लोग ट्रेड नहीं ले लेंगे। मतलब मान लो कि अपसाइड का ट्रेंड मार्केट में चल रहा है, जैसे कि यहाँ पे अपसाइड का ट्रेंड चल रहा था, ये अपसाइड के ट्रेंड में इनसाइड कैंडल मिल गया तो हम लोग बाय का ट्रेड यहाँ पर ले लेंगे।
जिससे क्या हो जाएगा, हमारा सक्सेस रेट बढ़ जाएगा। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो मार्केट में जो था वो मार्केट में डाउन ट्रेंड चल रहा था, डाउन ट्रेंड में इनसाइड कैंडल बना तो हम लोगों ने यहाँ पर भी ट्रेड ले लिया, तो इससे हमारा सक्सेस रेट बढ़ जाएगा। अभी दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्टर आता है कि रिस्क रिवॉर्ड रेशो को हम लोग किस तरीके से बढ़ा सकते हैं। तो रिस्क रिवॉर्ड रेशो को बढ़ाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ऑप्शन चेन का सहारा लेना पड़ेगा। अभी ऑप्शन चेन में हम लोग क्या करते हैं, ऑप्शन चेन में हम लोग आइडेंटिफाई करते हैं कि मार्केट में कौन से लेवल को ब्रेक करने के बाद एक ब्लास्टिंग मूव आने की प्रोबेबिलिटी है। तो मान लो कि हम लोगों को एक इनसाइड कैंडल मिल गया, ये इनसाइड कैंडल में हम लोगों को पता चल गया कि ये जो पर्टिकुलर लेवल है, ये पर्टिकुलर लेवल को ब्रेक करने के बाद मार्केट में प्राइस एक्शन के हिसाब से बड़ा मोमेंटम आ सकता है। तो हम लोगों को आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि यहाँ पर कितने लोग ट्रैप हो चुके हैं। जब ये ट्रैप लोगों का क्वांटिटी हमारे पास आ जाएगा तो उस क्वांटिटी से हम लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यहाँ पे कितना बड़ा मोमेंटम आने की प्रोबेबिलिटी है। फॉर एग्जाम्पल, अगर कॉल की सही है अपसाइड का मोमेंटम में मार्केट है ऐसा समझ लो, और अपसाइड के मोमेंटम में हम लोगों को यहाँ पे एक इनसाइड कैंडल मिला हुआ है, तो ये इनसाइड कैंडल में अगर हम लोग यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पे अगर 10 लाख क्वांटिटी में ट्रैपिंग होता है तो उससे जितना मूव आएगा उससे ज़्यादा मूव 20 लाख जब ट्रैपिंग हो जाएगा तो उसमें ज़्यादा मोमेंटम आ जाएगा। तो जितना बड़ा क्वांटिटी यहाँ पर ट्रैप हो जाएगा उतना बड़ा मोमेंटम हम लोगों को दिखाई देगा। उसी तरीके से डाउन साइड के कैंडल को अगर हम लोगों को आइडेंटिफाई करना है तो हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, पुट की साइड में देखना पड़ेगा। पुट की साइड में यहाँ पर कितने लोग ट्रैप हुए हैं ये हम लोगों को पहले देखना पड़ेगा। जब हम लोगों को ये क्वांटिटी समझ में आ जाएगी तब हम बता सकते हैं कि नीचे की साइड में कितना बढ़िया मोमेंटम वन साइडेड हो सकता है। जो लोगों को फ्री का ऑप्शन चेन का कोर्स करना है उसके सब डिटेल्स मैंने Telegram Channel के ऊपर दिए हुए हैं। Telegram Channel का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाला हुआ है। अभी ये जो है ये समझने के बाद आपका सक्सेस रेट भी बढ़ जाएगा, फिर उसके बाद रिस्क रिवॉर्ड रेशो भी आपका बढ़ जाएगा। अभी यहाँ पे और एक सीक्रेट बात आपको जाननी पड़ेगी कि प्राइस एक्शन के हिसाब से जब भी हम लोग इनसाइड कैंडल को आइडेंटिफाई करने की कोशिश करते हैं तो वो इनसाइड कैंडल कौन से लेवल पर बना हुआ है ये हम लोगों को समझना पड़ेगा। तो ये थोड़ा सा एडवांस लेवल का पार्ट है। अगर ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को, ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो को लाइक करते हैं तो इस एडवांस इनसाइड कैंडल के बारे में भी आपको मैं बता दूंगा। ये एडवांस इनसाइड कैंडल में आपको समझना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल आपको एक हिंट देता हूँ, आप बैक टेस्ट करके देख लीजिए। मान लो मार्केट ने एक स्विंग हाई बना दिया, ये स्विंग हाई हमारे लिए इंपॉर्टेंट स्विंग हाई बन चुका है। अभी ये स्विंग हाई को मार्केट ब्रेक करता है और ब्रेकआउट के बाद अगर हम लोगों को एक इनसाइड कैंडल मिल जाता है तो उसमें हमारा सक्सेस रेट जो है वो सक्सेस रेट ज़्यादा रहेगा।
इसको मैं फॉर एग्जांपल आपको दिखा देता हूँ तो आपका अंडरस्टैंडिंग ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। यहाँ पर अगर आप देखते हो तो यहाँ पे मार्केट ने एक इनसाइड कैंडल बना दिया है, यहाँ पे मार्केट ने एक इनसाइड कैंडल बना दिया है और यहाँ पे मार्केट ने एक इनसाइड कैंडल बना दिया है। तो ये एग्जाम्पल नंबर वन हो गया, ये एग्जाम्पल नंबर टू हो गया और ये एग्जाम्पल नंबर तीन हो गया। तो यहाँ पे ये एग्जाम्पल नंबर वन में अगर आप देखते हो तो आपको यहाँ पे दिखाई देगा कि ये प्रीवियस स्विंग हाई जो था वो प्रीवियस स्विंग हाई ब्रेक होने के बाद इनसाइड कैंडल बना और फिर बढ़िया मोमेंटम आ गया। सेम तरीके से यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा ये प्रीवियस स्विंग लो जो था, ये स्विंग लो ब्रेक होने के बाद यहाँ पे इनसाइड कैंडल बना दिया और फिर एक बढ़िया मोमेंटम हम लोगों को दिखाई दिया। अब ये एग्जाम्पल नंबर टू में अगर आप देखोगे तो मार्केट ने एक स्विंग लो बना दिया, लेकिन स्विंग लो ब्रेक होने के बाद इनसाइड कैंडल नहीं बना, उसके नीचे ही ये स्विंग सॉरी ये स्विंग हाई के नीचे ही इनसाइड कैंडल बना हुआ है। तो ये जो प्राइस एक्शन के कुछ बेसिक और फंडामेंटल कंसेप्ट है, जिसको मैं बहुत ही एडवांस कंसेप्ट बोलता हूँ, ये मैंने जस्ट आपको एक हिंट दे दिया कि किस तरीके से आप फॉल्स इनसाइड कैंडल के ट्रेड को अवॉइड कर सकते हो। उसी तरीके से ऑप्शन चेन के भी कुछ सीक्रेट फंडे है जो आप इंप्लीमेंट करोगे तो आपका success rate risk reward ratio भी बढ़ जाएगा। अगर ये एडवांस कंसेप्ट मैं आपको सिखाना चाहता हूँ तो अगर इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक आते हैं तो हम लोग क्या करेंगे, वीकेंड के ऊपर जब भी मुझे टाइम मिलेगा मैं ये एडवांस कंसेप्ट का वीडियो आपके लिए बना दूंगा, जिसमें आपको एक अच्छी तरीके से रिस्क रिवॉर्ड रेशियो और आपको एक सक्सेस रेट ज़्यादा से ज़्यादा मिल जाएगा। तो इसी तरीके के एजुकेशनल वीडियो देखने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा लोग अपने इस एजुकेशनल चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और एजुकेशनल चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए, तो जैसे मैं कोई नया वीडियो लगाऊंगा इमीडिएट आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और फ्री के इंट्राडे के टिप्स के लिए अपना ये YOUTUBE टेलीग्राम का एजुकेशनल चैनल भी सब्सक्राइब कीजिए, जिसका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाला हुआ है। तो मिलते हैं नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में। Thank you very much.